हेलो, मैं Dr.Anita Kavdia, Associate Professor-History, Government Meera Girls College, Udaipur. आज हम M A Prev History Paper First unit first का टॉपिक स्कोप ऑफ हिस्ट्री इस पर अध्ययन करेंगे। इतिहास का क्षेत्र या स्कोप ऑफ हिस्ट्री, इसके बारे में क्या विचार हैं और इसको हम इस टॉपिक के अंतर्गत समझने का पूरा प्रयास करेंगे। यदि हम क्षेत्र की बात करें तो इतिहासकारों का विचार है कि समय के साथ इतिहास के क्षेत्र में भी विस्तार हुआ है और उसमें नवीन क्षेत्र जुड़ते गए हैं। इतिहास का मुख्य कार्य घटित घटनाओं का वर्णन करना, उनके घटित होने के कारण बताना और उनका विश्लेषण करना, उसका क्षेत्र भी निरंतर इस आधार पर बढ़ रहा है। इतिहास सर्वाधिक प्राचीन विषयों में से एक है और प्राचीन काल में केवल थोड़े ही अच्छे इतिहासकार थे और उनका लेखन कार्य केवल कुछ युद्ध, सैनिक उपलब्धियों एवं धर्म तक सीमित था। न केवल कुछ विशिष्ट घटनाओं को ही वो लिपिबद्ध करते थे और अधिकांशतः उनके ऐतिहासिक कार्यों में राजाओं का यशोगान होता था जिनके वे आश्रित होते थे। इसीलिए इतिहास का क्षेत्र अधिक विस्तृत नहीं था, किंतु आजकल स्थिति में अत्यधिक परिवर्तन हो गया है और इसीलिए इतिहास का क्षेत्र भी विस्तृत हो गया है। विषय के क्षेत्र विस्तार से तात्पर्य उस, उसकी विषय सामग्री से होता है। जब विषय सामग्री अधिक होती है तो क्षेत्र में भी अभिवृद्धि हो जाती है। कोई भी विषय किसी समय में अन्य किसी विषय से संबद्ध अथवा उसका एक भाग हो सकता है और आवश्यक संशोधन और परिवर्तन के कालन, कारण कालांतर में वह स्वतंत्रता का रूप धारण कर लेता है। इतिहास भी कभी राजनीति शास्त्र तो कभी दर्शन शास्त्र का एक हिस्सा रहा है, परंतु अब वह एक स्वतंत्र विषय है। इतिहास विषय में निरंतर होने वाले परिवर्तनों के कारण उसके क्षेत्र में विस्तार हुआ है। इसमें सामाजिक आवश्यकताओं और शोध कार्यों का विशेष योगदान रहा है। तो समाज के विकास के साथ साथ इतिहास के क्षेत्र में भी निरंतर विकास होता रहा है और इसमें जो मुख्य घटनाएँ हैं, पहली है उन घटनाओं का संकलन जो घटित हुई है, दूसरी ये घटनाएँ क्यों और कब घटित हुई, और तीसरा ये घटनाएँ कैसे घटित हुई।
इतिहासकारों ने विभिन्न घटनाओं का उल्लेख केवल उनके वर्णन के द्वारा ही नहीं किया है, अपितु आलोचनात्मक पद्धति को अपनाया है। राजवंशों के उत्थान और पतन के साथ साथ उन्होंने शासकों की जीवन शैली और उपलब्धियों की व्याख्या करते हुए सामाजिक पहलुओं रीति रिवाज और परंपराओं का भी उल्लेख किया है। आज इतिहासकार सामान्य व्यक्तियों का भी वर्णन करते हैं और इतिहास ने स्वयं अपना स्तर स्थापित कर लिया है। वस्तुतः इतिहासकारों ने जीवन के प्रत्येक क्षेत्र को अपने अध्ययन का विषय बना लिया है, इसीलिए इतिहास के अध्ययन क्षेत्र में उत्तरोत्तर विस्तार होता रहा है और इसीलिए इस इतिहास का क्षेत्र, उसका स्वरूप हम सामाजिक आवश्यकताओं के अनुसार सदैव विकसित होते देखते हैं। अतीतकालीन समाज का वह पूर्ण चित्रण ही इतिहास का मुख्य उद्देश्य होता है। किसी भी समाज से संबंधित भौगोलिक दशा, वातावरण, आर्थिक अवस्था, राजनीतिक और सामाजिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, प्रशासनिक, संवैधानिक, कानून, न्याय व्यवस्था, सुरक्षा व्यवस्था आदि का विवरण उस समाज के उसमें आवश्यक हो जाता है। देवी का भी ऐसा मानना है और इसीलिए इतिहास आधुनिक इतिहासकारों ने इतिहास का क्षेत्र का वर्गीकरण किया है और वह अपने इसके आधार पर डेवी को हम ले सकते हैं। इतिहास का वर्गीकरण उपयोगी और स्वाभाविक है और इसका एकमात्र उद्देश्य विशेष तथा परिवर्तित घटनाओं का ज्ञान प्राप्त करना है। एफ सी एस शीलर ने भी इतिहास क्षेत्र के वर्गीकरण के संबंध में कहा है कि विस्तृत वर्गीकरण तो दुर्लभ है, फिर भी इतिहासकारों ने अतीतकालिक घटनाओं के आधार पर सामाजिक प्रश्नों का उत्तर देने के लिए इतिहास का, इतिहास क्षेत्र का वर्गीकरण किया है। इसमें हम ले रहे हैं राजनीतिक इतिहास। राजनीतिक संस्थाएँ समाज की रंगमंच है, जहाँ महापुरुष अपने कार्यों को प्रदर्शित करते हैं। समाज के जीवन में इसका अधिक महत्व है और इसीलिए ए एल राउज इन्होंने इस इतिहास की रीढ़ इसे माना है। जनसाधारण की इस संस्था में युग पुरुष तत्कालिक घटनाओं को नियंत्रित करने के लिए अपनी इच्छाओं की अभिव्यक्ति करता है। सम्राट अशोक, अकबर महान, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, इनके कार्यों एवं उपलब्धियों का प्रदर्शन राजनीतिक रंग पर, रंगमंच पर भी हुआ है और इन नायकों ने अपने कार्यों के परिवेश में तत्कालीन समाज के भाग्य का निर्माण किया है।
इसमें प्राय युद्ध, संधियाँ और क्रांति के नेतृत्व का विवरण मिलता है। परंतु ये घटना इतनी महत्वपूर्ण होती है कि इनमें तत्कालीन मानवीय समाज की इच्छा निहित रहती है तथा मानवीय कार्यों पर इसका व्यापक प्रभाव पड़ता है। तो अतीत संबंधी महापुरुषों के कार्यों, उपलब्धियों, सफलता और असफलता से युग पुरुष शिक्षा प्राप्त कर राजनीतिक रंगमंच पर महापुरुषों की जीवनी, कार्य उपलब्धियों को, उपलब्धियाँ वर्तमान को प्रकाशित करती है और भविष्य के लिए मार्गदर्शन का कार्य करती है। बीसवीं सदी में के उत्तरार्ध में इतिहासकारों ने अनुभव किया कि महापुरुषों की जीवनी के साथ साथ सर्वसाधारण मानव समाज के योगदान का भी अध्ययन आवश्यक है, क्योंकि जनसाधारण ही महापुरुषों की शक्ति होता है। उनके सहयोग से ही महान विभूतियों ने सफलता प्राप्त की। अतः राजनीतिक इतिहास में उनके कार्यों का अध्ययन आवश्यक प्रतीत होता है। संवैधानिक इतिहास की जहाँ तक बात है, जी एन क्लार्क के अनुसार संस्थाओं का इतिहास अध्ययन बिंदु, अध्ययन का केंद्र बिंदु है। इसका राजनीतिक इतिहास से गहरा संबंध है। इसके अध्ययन का स्वरूप वस्तुनिष्ठ है, जबकि राजनीतिक इतिहास विषयनिष्ठ होता है। सामाजिक जीवन में इसका स्थान महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि ये सामाजिक जीवन का आधार है। आज बीसवीं सदी में कुछ इतिहासकारों ने संवैधानिक इतिहास तथा प्रशासकीय इतिहास में अंतर को स्पष्ट करने का प्रयास किया है। कुछ विचारकों ने संवैधानिक इतिहास लिखकर इतिहास क्षेत्र को विकसित करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। इन विद्वानों ने इसके अध्ययन की आवश्यकता अनुभव की, क्योंकि इसने जन सामान्य को प्रभावित किया है। मनुस्मृति, हम्मुराबी का कोड, नेपोलियन, मैकाले, इनके इंडियन पैनल कोड का प्रभाव जन सामान्य पर पड़ा है। इसी तरह से ब्लैक स्टोन कृत commentaries of law of England तथा पीबी काणे का धर्मशास्त्र का इतिहास इस वर्ग की महान उपलब्धियाँ हैं। इसी तरह हम अगला टॉपिक है आर्थिक इतिहास। आर्थिक इतिहास को महत्वपूर्ण बनाने में भी कार्ल मार्क्स, इसके अलावा कॉम्टे, बर्कले, इनका भी महान या सर्वाधिक योगदान रहा है। कार्ल मार्क्स द्वारा इतिहास की आर्थिक व्याख्या ने अनेक इतिहासकारों को इस विषय में सोचने के लिए बाध्य कर दिया। समाज के प्रारंभ के साथ ही आर्थिक इतिहास का उदय होता है। समाज ने अपनी आजीविका के साधनों को किस प्रकार उत्पन्न किया, इसका ज्ञान आर्थिक इतिहास प्रदान करता है।
उदाहरण के लिए इंग्लैंड की औद्योगिक क्रांति के पश्चात इसका महत्व अधिक बढ़ गया है। और जी एन क्लार्क के अनुसार आधुनिक युग में आर्थिक इतिहास ने इतिहास क्षेत्र के अंतर्गत एक उच्च स्थान प्राप्त किया है। आर्थिक इतिहास के माध्यम से वर्तमान समाज इतिहासकारों से आर्थिक प्रश्न पूछता है और इसमें सर विलियम एशले के अनुसार विचार स्वयमेव ऐतिहासिक तथ्य होते हैं और इतिहासकारों के अनुसार आर्थिक इतिहास का तात्पर्य मानवीय आजीविका के साधनों से है। आजीविका के साधनों के उत्पादन में मनुष्य किस प्रकार प्रयास करके अधिकतम संतोष प्राप्त करता है, वह आर्थिक इतिहास के प्रमुख तत्व होते हैं। आर्थिक इतिहास के क्षेत्र में मनुष्य के कार्यों को प्रभावित करने वाले विचार, समाज का उद्देश्य, विभिन्न सामाजिक वर्गों का पारस्परिक संबंध और व्यवहार का अध्ययन आदि विषय होते हैं। तो इतिहासकारों का प्रयास ये देखना है कि आर्थिक परिस्थितियों के परिणाम स्वरूप किस प्रकार सामाजिक संबंधों तथा मानवीय व्यवहार में परिवर्तन होते हैं। क्योंकि इतिहासकार का अध्ययन मानवीय व्यवहार और कार्यों के परिवेश में सामाजिक परिवर्तन है तो ये इतिहास की आर्थिक कहानी है। आर्थिक इतिहास के अंतर्गत जीविका के साधन, कृषि, यातायात के साधन, उद्योग, व्यापार आदि विषयों का अध्ययन अध्ययन होता है। 1917 की राज्य क्रांति के बाद आर्थिक इतिहास का महत्व तीव्र गति से बढ़ता जा रहा है। मार्क्सवादी विचारों से प्रभावित होकर अनेक भारतीय विद्वानों ने आर्थिक इतिहास की विभिन्न शाखाओं का अध्ययन किया। इनमें रजनी पाम दत्त, कौशाम्बी, इरफान हबीब, इन्होंने आर्थिक इतिहास लेखन को एक नवीन दिशा प्रदान की थी। इसी तरह से सामाजिक इतिहास, कॉम्टे के अनुसार इतिहास सामाजिक भौतिक शास्त्र है। इसके अंतर्गत मानवीय व्यवहार के सामान्य नियमों का अध्ययन किया जाता है। टॉयनबी ने भी लिखा है कि इतिहास का निर्माण सामाजिक अणुतत्वों से हुआ है। इतिहास का विकास व्यक्तियों और राष्ट्रों से नहीं, बल्कि विभिन्न युगीन समाजों से हुआ है। अतः इतिहास की आधारशिला समाज है। सामाजिक इतिहास को सर्वाधिक लोकप्रिय बनाने का एकमात्र श्रेय ट्रेवेलियन को है। उनके सामाजिक इतिहास का स्थान अत्यधिक महत्वपूर्ण है। सामाजिक इतिहास की परिभाषा में भी ट्रेवेलियन का विचार अधिक ग्राह्य है। अतीत में मनुष्यों का दैनिक जीवन, विभिन्न वर्गों का पारस्परिक आर्थिक संबंध, परिवार का स्वरूप, गृहस्थ जीवन, श्रमिकों की दशा, मानवीय दृष्टिकोण, सांस्कृतिक जीवन तथा सामान्य परिस्थितियों से उत्पन्न धर्म, साहित्य, संगीत, वास्तुकला, शिक्षा तथा साहित्य है।
रेनियर के अनुसार सामाजिक इतिहास आर्थिक इतिहास की पृष्ठभूमि तथा राजनीतिक इतिहास की कसौटी है। तो ट्रेवलिन की दृष्टि में सामाजिक इतिहास के अभाव में आर्थिक इतिहास मरुस्थल तथा राजनीतिक इतिहास अवर्णनीय है। तो भारतीय इतिहास में राजनीतिक उथल पुथल के कारण अनेक राजवंशों का उत्थान पतन हुआ। राजपूतों के पतन के बाद तुर्की सुल्तानों, मुगलों और अंग्रेज़ों का शासन हुआ, परंतु इन परिवर्तनों ने सामाजिक जीवन को प्राय प्रभावित नहीं किया। परिणाम स्वरूप भारतीय समाज का मूल स्वरूप आज भी वही है जैसा गौतम बुद्ध या महावीर के समय में था। भक्ति आंदोलन के समय, भक्ति आंदोलन के समाज सुधारक रामानंद, कबीर, नानक, चैतन्य ने समाज सुधार के लिए अथक प्रयास किया। संसद तथा विधानसभाओं ने अनेक नियम पारित किए। इतने प्रयासों के बावजूद सामाजिक स्वरूपों में किसी प्रकार का क्रांतिकारी परिवर्तन नहीं हुआ। यदि सामाजिक परिवर्तन को स्वीकार भी किया जाए तो भूमिगत जल स्रोतों की भांति इसकी गति इतनी मंद और अगोचर रही है कि उसका सूक्ष्म निरूपण कठिन प्रतीत होता है। समाजशास्त्रियों ने इस परिवर्तन को गति का विश्लेषण करने का प्रयास किया है। सामाजिक इतिहास में उनका महत्वपूर्ण योगदान है। इसी तरह से राजनीतिक, राजनयिक इतिहास, सांस्कृतिक इतिहास, धार्मिक इतिहास, औपनिवेशिक इतिहास, संसदीय इतिहास, सैनिक इतिहास आदि इसमें आगे हम देखेंगे। तो आज भी इनके माध्यम से इतिहास के क्षेत्र को समझा जा सकता है। इतिहास क्षेत्र में के विचारों का, इतिहास क्षेत्र के विचारों का स्वतंत्र अस्तित्व है। और देवी ने ये बताया है कि विचारों का संबंध शरीर और आत्मा से है, यही कार्यों का प्रेरणा स्रोत होता है। कॉलिंगवुड ने समस्त इतिहास को विचारों का इतिहास स्वीकार किया है, क्योंकि मानवीय कार्यों का यही उद्गम स्थल है और मनुष्य को कार्य करने के लिए प्रेरित, प्रोत्साहित और बाध्य करता रहता है। परिणाम स्वरूप समस्त इतिहास विचार प्रधान होता है। तो ऐतिहासिक ज्ञान।